हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है? I hope you are all doing really really well. दोस्तों ये एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके सारे CA inter के स्टूडेंट्स के लिए जो मई 24 का एग्जाम लिखने वाले हैं। आप उन बच्चों भी, वो बच्चे भी देख सकते हैं जो CA फाइनल का एग्जाम लिख रहे हैं, क्योंकि ब्रॉडली बातें वही होने वाली है और आप लोगों के सब्जेक्ट्स अलग-अलग होंगे। पर दोस्तों ये इंपॉर्टेंट वीडियो है, प्लीज आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने देखना चाहिए और आपको समझना चाहिए। इस वीडियो में शायद मैं 10 बातें ऐसी बताऊंगा, 10 बातें बताऊंगा, शायद 2 बातें ऐसी होगी जो आपको जाननी होगी, बाकी 8 बातें शायद आपको पता होगी। पर अब मेरे को नहीं पता कौन सी 2 बात आपको नहीं पता है, तो उसके लिए आपको वीडियो पूरा आखिरी तक देखना पड़ेगा। आखिरी में आप लोगों के लिए एक बहुत स्ट्रॉन्ग बोनस टिप रहेगा, रैंकर्स वे जिसको मैं बोलता हूं। हाँ सर, तो हम आखिरी में जाके इसे फट से स्क्रॉल कर लेते हैं और वो देख लेते हैं, करके देख लो, ठीक है। तो मेरी बात सुनो दोस्तों, क्या कहा मैंने, प्लीज दोस्तों। सर सबसे पहला सवाल बच्चे जो बोथ ग्रुप वाले हैं उनको एड्रेस करते हैं, because I am assuming that in this attempt there are majority of both group students. तो सबसे पहले बोथ ग्रुप वाले स्टूडेंट्स के कुछ क्वेश्चन एड्रेस करेंगे, लेकिन बोथ ग्रुप वाले स्टूडेंट्स एक सेकंड जरा सब्र करना। एक बहुत सारे, बहुत सारे बच्चों का बेस है जो कहता है सर बोथ ग्रुप करें कि वन ग्रुप करें। दोस्तों आज अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो ना दिसंबर के महीने में, तो आपके पास आज ये सवाल पूछने का ऑप्शन भी है, क्योंकि आज अगर आप सोचोगे ना तो शायद आप में हिम्मत होगी तो कर भी लोगे। मैं बता रहा हूं जनवरी में ये सवाल का स्कोप ही खत्म हो जाएगा। अगर आपने बोथ ग्रुप की तैयारी करी है तो बोथ ग्रुप में आगे बढ़ जाओगे, अगर एक ग्रुप की तैयारी करी है तो सेकंड ग्रुप को हाथ भी नहीं लगा पाओगे। तो ये डिसीजन आपने बस इस महीने तक लेना है, इस महीने के आगे आप नहीं ले सकते। और अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं हमेशा कहूंगा both group is always better than one group. But दोस्तों ये मेरे और आप में एक फर्क हो सकता है ना कि मान लो मेरा अकेडमिक्स थोड़ा स्ट्रांग है, मेरे को अकेडमिक्स थोड़ा ज्यादा जमता है। बहुत बच्चे होते हैं जो बैठ के पढ़ लेते हैं, टिका करके 12 घंटे पढ़ लेते हैं। अगर आप 12 घंटे पढ़ने की शिद्दत रखते हो, अगर आप 10 से 12 घंटे रोज पढ़ने की शिद्दत रखते हो, तो why not go for both group. और दोस्तों अगर आपको अपनी कैपेबिलिटीज पता है कि पढ़ाई तो मुझसे नहीं हो पाएगी, मैं चाहे जान भी लगा दूं 4-5 घंटे से ज्यादा मैं नहीं पढ़ सकता, तो बोथ ग्रुप सोच भी क्यों रहे हो? अपने लिमिटेशंस पता होने चाहिए, अपनी स्ट्रेंथ पता होनी चाहिए, उसके बेसिस पे डिसीजन लेते हैं। पर सर आ, आज मेरे को लगता है मेरे में ताकत है, मैं 12 घंटे पढ़ लूंगा, पर मेरी क्लासेस थोड़ी बहुत बची है, क्या मैं बोथ ग्रुप टारगेट करूं? जी हाँ, आपने बोथ ग्रुप टारगेट करना चाहिए और आपने बोथ ग्रुप करना चाहिए ओनली टिल दिसंबर। आप अगर जनवरी में ये वीडियो देख रहे हो और अगर आपने अभी तक एक ग्रुप की तैयारी करी है तो मेरे को नहीं लगता आपने सेकंड ग्रुप हाथ लगाना चाहिए। हाथ लगाओगे फर्स्ट ग्रुप में इंपैक्ट आ सकता है। दोस्तों आ जाओ सारे बच्चे जो बोथ ग्रुप का पेपर लिखने वाले हैं, मैं तुम लोगों से एक बात करने वाला हूं। सर बोथ ग्रुप, सबसे पहले एक बेसिक बात बता दूं, सर बोथ ग्रुप करूं या सिंगल ग्रुप करूं, ये आपका डिसीजन है, मेरा नहीं। मैं आपके लिए डिसीजन कभी भी नहीं लूंगा। आप मेरे को Telegram में मैसेज करोगे, अपने सिचुएशन भी बताओगे ना, मैं आपको ये कभी नहीं बोलूंगा एक ग्रुप दे या बोथ ग्रुप दे, because it is completely your decision, no one ever told me. और जो बोला वो मेरा सग्गा भाई, मेरा एकदम कजन भाई था, तो मैं उसको कभी ब्लेम नहीं करूंगा। आप मेरे को कभी भी ब्लेम कर सकते हो। सर आपने बोला बोथ ग्रुप देने, देखो मैं फेल हो गया, नहीं भैया, I am not going to take that, but I am going to always guide you कि what you should do, you have to figure out your own strengths and weaknesses. अब दोस्तों अगर सर आप बात करो बोथ ग्रुप की, क्या आप बोथ ग्रुप वाले बच्चे हो? हाँ सर, तो ये वीडियो आगे देखो और ये सिंगल ग्रुप वाले भी देख लेना, बहुत चीजें बताने वाला हूँ। सबसे पहले सर बोथ ग्रुप के लिए मेरे को ये बताओ, हमको कितने रिवीजन प्लान करने चाहिए, ये सारे सवाल दूंगा। क्लासेस कब खत्म होनी चाहिए, रिवीजन कितने होने चाहिए, क्या आपका एग्जाम डेट एक्सटेंड होने वाला है, मॉक टेस्ट कितने प्लान करने चाहिए, कितने सब्जेक्ट दिन में। सर बहुत सिंपल से लॉजिक से चलें, पीछे से करते हैं कैलकुलेशन राजा, कैलकुलेशन गलत नहीं सुनना। सर ये आपका, ये आपका पूरा का पूरा साल है। सर आपका एग्जाम्स होने वाला है मान के चलो मई, मई 2024 में। डेट्स एक्सटेंड हो सकते हैं, बहुत चांसेस हो सकते हैं। एक्सटेंड करके यहाँ पे तीस में तीस दिन एक्सटेंड करके प्लान कर लूं, नहीं कर सकते ना सर। हम हमेशा प्रूडेंट कॉन्सेप्ट लेके चलते हैं, हम अकाउंट्स पढ़े, हम प्रूडेंट कॉन्सेप्ट लेके चलते हैं। ये चीज आपकी कंटिंजेंट असेट है। कंटिंजेंट असेट को आप कभी रिकॉर्ड नहीं करते, आप कंटिंजेंट लाइबिलिटीज को रिकॉर्ड करते हो। ये आपका असेट है, असेट को रिकॉर्ड मत करो और बिल्कुल भी मन में आने मत दो सर, जरूरी नहीं है। अगर इलेक्शंस के डेट क्लैश नहीं होते हैं मई के समय में बहुत ज्यादा, वो पंद्रह दिन फ्री रहता है, तो आईसीएआई उसी समय एग्जाम रखेगा। तो प्लीज मेरी बात सुनो, इलेक्शन से डेट शिफ्ट हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते। पेपर पे लिख के आज कोई नहीं दे सकता, सब 99% बोल लेगा पर कोई 100% नहीं बोलेगा, ठीक है। आज आप ये मान के चलो एग्जाम्स एक्सटेंड नहीं होने वाले, प्लानिंग पूरी उसी हिसाब से होनी चाहिए। सर आप एक बात समझो, आपका पेपर जो है वो स्प्रेड होगा छह पेपर में बारह दिन के ओवर, बारह दिन में आपका पेपर स्प्रेड होने वाला है। अब एक बात बताओ राजा, अगर बारह दिन में आपको छह सब्जेक्ट रिवाइज करना है, मतलब एक सब्जेक्ट के लिए आपको वन पॉइंट फाइव डेज मिलते हैं। अब एक बात बताओ, अगर उतने दिन में आपको रिवाइज करना है तो उसके पहले जो आप लास्ट रिवीजन खुद का रखोगे, वो अगर आप छह छह दिन में रिवाइज करोगे एक सब्जेक्ट को, तो क्या एक दिन में रिवाइज कर पाओगे? नहीं ना, आपको लॉजिकल रखना होगा। तो यहां पे जब एक सब्जेक्ट को वन एंड हाफ डेज मिल रहे हैं तो आपका लास्ट रिवीजन टू एंड हाफ डेज में होना चाहिए, या चलो मैं राउंड ऑफ करके बोल देता हूं थ्री डेज। तीन दिन में अगर रिविजन होना चाहिए तो आपको लगने चाहिए अठारह दिन, और अगर आप हर एक सब्जेक्ट का मॉक भी लिख लो प्लस सिक्स डेज और जोड़ लो तो आपने ट्वेंटी फोर डेज रख लिए। उसके ऊपर आपने अगर छह दिन का बफर भी रख लिया तो आपने एक महीना बोल दिया, पूरा का पूरा लास्ट मंथ आपका अप्रैल का किस में गया रिवीजन में, with buffer of six days, which is too much. I am telling you a very conservative, I am telling you a very liberal planning करो तो आपको समझ आएगा लिबरल प्लानिंग से भी आपका लास्ट डेट क्या होगा। अब सर जब एक चीज आपने यहाँ पे तीन दिन में रिवाइज करी तो उसके पहले अगर पांच दिन में रिवाइज करोगे तभी जाके आपका पार पड़ेगा, और पांच दिन में अगर आप रिवाइज करोगे छह सब्जेक्ट को तो इसके थर्टी डेज लगेंगे, और इसी थर्टी डेज में मॉक टेस्ट भी लिख लेना तो आपका पूरा का पूरा मार्च का महीना किसमें गया, मार्च का महीना गया रिविजन में। तो आपका ये हो गया रिविजन वन, ये हो गया आपका रिविजन टू, और ये हो गया लास्ट डे रिविजन। तो आपने तीन रिविजन कर लिया। तो सर आपने एक चीज समझा होगा, anything in excess is not good. अगर आप इसके पहले एक और रिवीजन प्लान करोगे, मैंने CA फाइनल में दो रिवीजन किया था, CA inter में वन एंड हाफ रिवीजन किया था। वन एंड हाफ कैसे सर? जो आपका फर्स्ट ग्रुप है उसका एक रिवीजन और एक रिवीजन एक्स्ट्रा होता है, पर सेकंड ग्रुप का नहीं हो पाता, टाइम नहीं होता है। सर अगर आप तीन या चार रिवीजन पेपर में प्लान कर लोगे, मेरे को एक बात बताओ, एक सब्जेक्ट पढ़ के बोर नहीं हो जाओगे? यार Law पढ़ लिया या ऑडिट पढ़ लिया, ऑडिट एक बार पढ़ लिया, फिर रिवाइज कर लिया, फिर रिवाइज कर लिया, फिर रिवाइज करो, अरे इंसान हो मन छूट जाएगा। और जब इतना हेवी प्लानिंग करते हैं ना तो बच्चे क्या गलती करते हैं, वो एग्जाम के पास के दिन में, यहाँ पे जो दिन आता है ना एग्जाम के पहले, जब उनको बहुत ताकत से पढ़ना होता है, तब वो ढीले हो जाते हैं। मेरे साथ भी हुआ था, क्यों? क्योंकि सर आप शुरू में इतनी एनर्जी दिखा दिए कि इंसान को अपनी लिमिटेशन पता होनी चाहिए, मैं पांच महीने मशीन जैसे काम कर पाऊंगा नहीं सर। तो मेरे को ये पता होना चाहिए कि भैया मैं लास्ट में थक नहीं जाऊंगा, तो मेरा ग्राफ ना हमेशा अग्रेशन का ऐसा होना चाहिए। मेरा ग्राफ अगर ऐसा रहा कि मैं शुरू में अग्रेशन ऐसे पहुंच गया, पर बीच में अगर ये डाउनफॉल आया ना, तो ये बीच वाला डाउनफॉल बहुत हर्ट करेगा अग्रेशन का। So you have to understand this should be your chart wherein you are growing every day. Some days will be fine कि यार नहीं हुआ, नहीं हुआ, नहीं हुआ, पर your overall chart should be growing like this. तो अब एक बात समझो कि आप अगर इस तरह की प्लानिंग कर रहे हो तो आपका दो रिवीजन तो ऑलरेडी दो महीने में हो गया। सर अभी मैं क्या चालीस पैंतालीस दिन दे दूं रिवीजन के लिए? अरे तू दे भी देगा ना, तो मेरे को ये बता सिलेबस कंसाइज कैसे करेगा? अगर पांच दिन में रिवीजन किया तभी अगली बार तीन दिन प्रैक्टिकल है, और तीन दिन में किया तभी जाके बड़ी मुश्किल से अगले दिन में डेढ़ प्रैक्टिकल है। नहीं तो मैं फाइनल में तो ये बोलता हूं आप चार दिन ढाई, चार दिन ढाई दिन और डेढ़ दिन करो, four days two and half days and one and half day. पर सर चलो पांच दिन तीन दिन और डेढ़ दिन हो गया अपने, डेढ़ दिन हो गया अपना बहुत प्लानिंग में, तो अपने पास सर थर्टीएथ मार्च, अपने पास ट्वेंटी एट फरवरी तक का टाइम है। सर इस ट्वेंटी एट फरवरी तक क्या हो जाना चाहिए पता है? आपकी पूरी क्लासेस हो जानी चाहिए ट्वेंटी एट फरवरी तक खत्म, और साथ में आपका एक बार क्लासेस के साथ सेल्फ स्टडी करके हो जाना चाहिए, ये आपका ट्वेंटी एट फरवरी तक होना चाहिए। सर सेल्फ स्टडी कैसे करके होगा? देखो मोस्ट लाइकली आप अभी दो सिचुएशन में हो, कुछ क्लासेस आपके फिनिश हो चुके हैं और कुछ क्लासेस आपके येट टू स्टार्ट है। अब दोस्तों जैसे कि मान लो अगर आपका मैं ये कहूं कि आपका अकाउंट्स फिनिश हो चुका है, आपका मान लो डायरेक्ट टैक्स खत्म हो चुका है, और मान ये मान लो आपका खत्म हो चुका है, और मान लो आपका कॉस्टिंग खत्म हो चुका है, मान लो ये अजम्पशन लेता हूं मैं। और मैं अगर कहूं कि आप Law का एग्जाम ओरिएंटेड बैच अभी आपका चल रहा है, इनडायरेक्ट टैक्स के आपकी क्लासेस चल रहे हैं, और आप ऑडिट के क्लासेस चला रहे हो, और आपके आ, और क्या सब्जेक्ट बचे, आपका एफ एम एस एम का भी क्लास चल रहा है या फिर नहीं चल रहा है, जो भी है, आपके चार क्लासेस किसी तरीके से चल रहे हैं। अब राजा एक बात बताओ, जब इतने बड़े बड़े ये सौ मार्क का टॉपिक है, ये पचास मार्क का टॉपिक है, ये सौ मार्क का और ये सौ मार्क का, आपके साढ़े तीन सौ मार्क के तो टॉपिक चल रहे हैं। इसके साथ अगर आप सोचोगे ना ये चीजों को हाथ लगाने का, हाथ जल जाएंगे तुम्हारे। इन आप इररेलेवेंट बातें तो करना ही मत। सबसे पहले सर आप ये कोशिश करो कि आने वाला जो दिसंबर, अभी मेरे पास कितना समय है, दिसंबर का जो बचा हुआ आधा समय है, जनवरी और फरवरी बस। अब सर सबसे पहले ना क्लास का शेड्यूल बनाओ कि मैं क्लास रीजनेबली कितने दिन के अंदर खत्म कर सकता हूँ। आप पूछोगे कब खत्म हो जाना चाहिए, मैं बोलूंगा खत्म तो दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक हो जाना चाहिए, जनवरी थर्टी फर्स्ट हो जाना चाहिए, फरवरी मिड हो जाना चाहिए, क्या फर्क पड़ता है कब तक हो जाना चाहिए। जितना रीजनेबल टाइम आपको क्लास में देना पड़ेगा वो तो दोगे ना। क्लास में चोरी मत करना, क्लास में जितनी चोरी करोगे उतना दर्द सेल्फ स्टडी में बढ़ेगा, तो क्लास में चोरी मत करना। पता है सर लॉजिकली हमारी Law की क्लास जाएगी जैन एंड तक, एग्जाम ओरिएंटेड बैच। लॉजिकली आपको पता है अगर आपका कोई बड़ा सिलेबस बचा है तो वो जाएगा फरवरी मिड तक। तो पता है कब तक आपकी क्लासेस लॉजिकली खत्म होगी। आप अपना एक प्लानर बनाओ और प्लानर में सबसे पहले क्लासेस का टाइम एलोकेट कर दो कि मेरे ये ये टाइम पे क्लासेस चलेंगे।
सर आपको क्लासेस का टाइम एलोकेट करने के बाद दो तरह का टाइम मिलेगा। पहला, आपकी कभी-कभी क्लास अनएक्सपेक्टेड ऑफ होंगे, कभी-कभी क्लास आपके पास अनएक्सपेक्टेडली ऑफ होंगे, और दूसरा आपके पास शाम का टाइम बचेगा जब आपने पूरी क्लासेस खत्म कर ली है। सर आपको ये शाम का टाइमिंग जो आपके पास बचेगा ये आपको प्लान करना पड़ेगा to revise those subjects which you are studying during the class. मतलब मान लो जैसे आप अगर 11 बजे से लेकर के Law पढ़ रहे हो तो आज ही आपको Law रिवाइज करना है, ताकि जिस दिन थर्टी फर्स्ट को जैन को आपकी Law की बैच खत्म हो उस दिन साथ साथ में आपकी क्लासेस के साथ साथ आपका एक बार खुद भी पढ़ के हो गया है। और मैं कसम से बता रहा हूं राजा, अगर तुमने 90 घंटे की क्लास के साथ घर जाके पढ़ाई किया ना तो आपको 45 घंटा लगेगा सिर्फ खुद से पढ़ने में। पर अगर आपने 90 घंटे की क्लास के बाद यही चीज खुद से करने की कोशिश करी ना, आपको 70 से 80 घंटे लगेगा। ये मेरी पक्की बात है, please mark my words, it is most important. जैसे आपको दवाई रोज खाना जरूरी होता है ना, ऐसा 5 दवाई है तो ऐसा कर लूं कि ऐसे 5 दिन बाद एक साथ पांचों खा लूं, नहीं, तुमको रोज खाना जरूरी है। वैसे ये तुमको ये हैबिट बिल्ड करनी पड़ेगी कि आज जो पढ़ा उसको आज ही रिवाइज कर रहा हूँ। Law के बाद मान लो तुमने सुबह इनडायरेक्ट टैक्स की क्लासेस करी, Law किया, फिर मान लो ऑडिट किया, फिर एफ एम एस एम किया, शाम को आओ इसी सीक्वेंस में अपना एक एक घंटे का रिविजन बैठाओ और एक एक घंटा रिवाइज करो। पर एक बात बताऊं, अगर एक सब्जेक्ट है मान लो एफ एम एस एम जो शाम को तुम हाथ लगाने का तुमको टाइम ही नहीं मिल रहा है, तो अपने प्लान्स को चेंज करो। आप सोचो कि क्या मैं अगर एफ एम एस एम की क्लास की रिकॉर्डिंग अभी देखने की जगह बाद में डेफर कर दूं, तब थर्टी फर्स्ट जैन को मेरा खत्म हो रहा है, उसके बाद मैं फेब में पूरा सुबह अगर इतना देर दे दूं रिकॉर्डिंग देखने के लिए और इतनी देर दे दूं उसके साथ पढ़ने के लिए, तो क्या मेरा एफ एम एस एम अच्छे से जस्टिफाई होगा? हाँ सर जस्टिफाई होगा। तो तुम उसको शिफ्ट करो, लेकिन प्लानिंग ये करो कि दिन में अगर मेरे 12 घंटे हैं तो मैं 8 घंटे क्लास ले रहा हूं और 4 घंटे सेल्फ स्टडी कर रहा हूं। This should be your ideal approach as of today. But by the time you reach end of Jan, by the time you reach end of Jan, Feb के मंथ में आपका स्ट्रैटेजी डिफरेंट रहेगा। आपके 4 या 3 घंटे के क्लासेस होंगे और 9 घंटे का आपका सेल्फ स्टडी होना चाहिए for the month of February. Sir ये ट्रांजिशन मारना पड़ेगा आपको। ये ट्रांजिशन कैसे होगा? 8 घंटे की क्लास धीरे से 3 घंटे तो आराम से हो जाएगी, लेकिन 4 घंटे का सेल्फ स्टडी आराम से 9 घंटा नहीं होगा। तो दिसंबर में आप 4 घंटा सेल्फ स्टडी कर रहे हो, फरवरी के, जनवरी के शुरू के 10 दिन में आप 5 घंटा सेल्फ स्टडी कर रहे हो, उसके आगे के 10 दिन में आप 6 घंटा और उसके आगे के 10 दिन में 7 घंटा सेल्फ स्टडी कर रहे हो। ये बढ़ाना पड़ेगा, ये पूरा प्लानिंग के साथ आता है राजा। आप किसी से भी दुनिया में कितना भी एडवाइस मांग लो, जब तक आप अपने पीस ऑफ, बहुत सिंपल है यार, तुम हिसाब लगाओ कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी 3 महीना है मेरे पास, तुम हिसाब लगाओ कि दिन में मैं 12 घंटे की एफिशिएंसी निकालता हूं, मेरे पास टोटल नंबर ऑफ आवर्स कितने हैं। फिर आप लिखो आपके क्लासेस कौन से बचे हैं, एग्जाम आपके Law की क्लास बची है, आपकी ऑडिट की क्लास बची है, जो भी क्लासेस बची है, आपके उसके क्लासेस के नंबर ऑफ आवर्स कितने हैं।
क्लासेस के साथ पढ़ने का नंबर ऑफ आवर्स कितना लगेगा और टोटल नंबर ऑफ आवर्स कितने हैं आपके पास। और आप देखो क्या ये मैच कर रहा है कि क्या मैं दिन में 12 घंटे पढ़ रहा हूं तो क्या मैं दिसंबर फरवरी एंड तक ये अचीव कर पाऊंगा। और थोड़े रीजनेबल रखना, दिन में 14-14 घंटे के टारगेट मत बनाना। जब आप प्लान बनाओ तो आपके फर्स्ट जनवरी का शेड्यूल रखना, ट्वेंटी फिफ्थ, अ, दिसंबर का शेड्यूल रखना, अगर आप पोंगल वोंगल सेलिब्रेट करते हो उसका रखना, जो भी सेलिब्रेट करते हो उसका दिन खाली रखना। उस दिन पढ़ाई होगी तो बोनस होना चाहिए, लेकिन उस दिन बारह-बारह घंटे का शेड्यूल बना के 4 घंटे पढ़ के 8 घंटे के लिए रोना बेवकूफी है। इट इज नॉट बचपना, इट इज बेवकूफी। तो भैया तुमने अपना ये प्लानिंग अपने लिए अपने पेपर में बनाना पड़ेगा। मैं अगर बना के दे दूं तो भाई मैंने तो सबको दे दिया, अब तो सारे बच्चे उस प्लान में जा रहे हैं ना, तुमको एज कहां पे मिला? एज तो तुम्हारा खुद का दिमाग जो प्लान बना के एग्जीक्यूट कर रहा है वो देगा ना। और प्लान तो चलो कोई भी बना लेगा भैया, प्लानिंग वुड बी 20%, उसको ना रिलीजियसली एग्जीक्यूट करना 80% होता है। रिलीजियसली उसको एकदम मतलब पत्थर की लकीर मान के एग्जीक्यूट करना कि भाई मैं आज सब त्याग दूंगा, मैं नींद चैन सब त्याग दूंगा, सबसे पहले अपना शेड्यूल खत्म करूंगा, फिर ही मैं कोई और बात करूंगा। ये अचीव करोगे ना तो जाके फरवरी एंड तक टारगेट मिलेगा। सर बोथ ग्रुप से ना जिंदगी में इज्जत बहुत मिलती है, पर बोथ ग्रुप नहीं मिलता इतनी आसानी से। उस इज्जत को कमाने के लिए ना दिन रात त्यागना पड़ता है। यूं ही बस बोल दो कि मैंने बहुत मेहनत करी है, मैंने अच्छे अच्छे फैकल्टीज की क्लास लगाई, अब मेरा बोथ ग्रुप क्लियर हो जाएगा। नहीं, तुम कुछ भी कर लो, परसेंटेज तो 10% ही रहेगा भाई, बाकी 90% जो बोथ ग्रुप लिख रहे हैं वो फेल होने वाले। क्यों? आधे लोग प्लान नहीं करेंगे और बाकी लोग एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, आधे लोग प्लान ही नहीं करेंगे। आज इतना बोलने के बाद सर मैं आपको बोल रहा हूं, planning is so important that when I entered my preparation leave I just had 30 days. Do you still believe that despite having 30 days, I spent the first day ka 70% of the day to plan the rest 29 days? अरे बिना प्लानिंग के कैसे आगे बढ़ूं यार? पूरा एक दिन का 70%, मतलब तुम समझ लो 7 से 8 घंटा मैंने सिर्फ प्लानिंग को दिया, और मेटिकुलस प्लानिंग कि मैं अगर डायरेक्ट का प्लान कर रहा हूं तो मैंने पूरा बुक लाया अपने सामने में, एक एक चैप्टर के पेजेस देखे, एक एक चैप्टर में कितना कंफर्ट है वो देखा, फिर पेपर में प्लान लिखा। हवा में नहीं, डायरेक्ट टैक्स 5 दिन, अरे क्या है ये 5 दिन, कहां से आया 5 दिन? नहीं सर, प्लानिंग खुद को करनी पड़ेगी। If you plan very well and then you execute that plan, I am telling you no one is, is going to stop you. ठीक है सर, ये हो गया। उसके बाद आ जाते हैं कितने रिवीजन। सर मैंने आपको गाइड किया कि आपने 2 रिवीजन करने चाहिए, करना चाहिए लास्ट के 2 महीने में करना चाहिए, 2 से 2.5 महीना कर सकते हो आप। सर, एक ग्रुप करे, एक चीज याद रखना, जब भी आप बोथ ग्रुप के लिए प्रिपेयर करते हो ना, हमेशा एक ग्रुप को अपना सेफ्टी बेट बना के चलना। मतलब क्या, अगर आप 2 ग्रुप कर रहे हो, what is the best result that you will get a rank, what is the next best result, आप बोथ ग्रुप क्लियर कर जाओगे। उसके बाद का नेक्स्ट बेस्ट, बेस्ट रिजल्ट होता है एक ग्रुप क्लियर हो गया और एक ग्रुप फेल हो गए। वर्स्ट रिजल्ट होता है दोनों ग्रुप फेल हो गए। Sir you don't have to be here at all, at least try to be here.
इसका एक ही बेसिस है कि आपने एक ग्रुप की इतनी प्यारी तैयारी करनी चाहिए। आप अगर अकाउंट्स, Law और टैक्स को इतनी कंट्रोल में ला रहे हो कि चाहे पेपर कुछ भी आ जाए ग्रुप वन में तो फेल नहीं होगे, फिर पेपर अच्छा आया तो ग्रुप टू में जरूर पास हो जाओगे। ये आपकी तैयारी होनी चाहिए। आप बिल्कुल भी ये नहीं कर सकते कि सर अकाउंट्स और Law मेरी स्ट्रेंथ है, टैक्स मेरे को नहीं जमता, ऑडिट और ऑडिट मेरे को नहीं जमता, एफ एम एस एम मेरी स्ट्रेंथ है, कॉस्टिंग मेरी स्ट्रेंथ है। अरे क्या बात है, इसमें ऑडिट फेल करवा देगा, इसमें टैक्स फेल करवा देगा, उससे अच्छा इसको छोड़ो, तुम टैक्स पे पूरी जान डालो ताकि एक ग्रुप तो क्लियर हो। लॉजिकली समझ रहे हो सर? लॉजिकली समझ रहे हो? So this is how you will have to plan कि भैया एक ग्रुप को मैं इतना कंट्रोल ला रहा हूं, चाहे वो ग्रुप वन हो या चाहे ग्रुप टू हो। सर देखो, मैं ये नहीं बोल रहा हूं बोथ ग्रुप क्लियर नहीं होगा, मैं बोल रहा हूं जब भी आप कोई बड़ा गेम खेलते हो ना, आप अपना बैकअप रख के चलते हो। और ये बैकअप है कि भैया worst case scenario should not be कि मैं बोथ ग्रुप फेल हो गया, worst case scenario should be एक ग्रुप निकल गया दूसरे ग्रुप में अटक गया। चल कम रहोगे, रोगे जरूर लेकिन कम रहोगे, ठीक है। सर क्या आपके एग्जाम डेट एक्सटेंड होने वाले हैं? हाँ, पर क्या मान के चले? बिल्कुल भी नहीं। तो मैं आज से हर वीडियो में बोलूंगा एग्जाम डेट नहीं एक्सटेंड होने वाला। सर कितना मॉक टेस्ट प्लान करें? आप मिनिमम एक मॉक टेस्ट दोगे ना भैया काफी है। क्यों भैया? जैसे हम क्लास में एग्जाम ओरिएंटेड क्लास लें या रेगुलर क्लास लें तो हम डीपीक्यू के बेसिस पे बहुत सारी चीजें लिख लेते हैं, उसके ऊपर एक एक मॉक टेस्ट लिख लिया ना बहुत हो गए, बाकी हवा है, बाकी सब हवा है। मैंने इंटर में मुश्किल से, मैंने क्लास में बहुत सारे टेस्ट लिखे, लेकिन मुश्किल से मैंने आधा मॉक टेस्ट लिखा होगा, आधा मतलब आठ में से चार पेपर का लिखा होगा, फिर भी आए ना अच्छा score. So mock test is just a myth. Mock test आपको जो सब्जेक्ट बहुत डिफिकल्ट लगेगा ना उसके भले दो लिख लेना, बाकी का एक लिखोगे या नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। तो मैं कह रहा हूं एक मॉक टेस्ट। सर हर इंसान जो मॉक टेस्ट लिखने कहता है ना, देखना पीछे धीरे से वो एक मॉक टेस्ट का प्रोडक्ट देता होगा कि ये ले भैया मेरा मॉक टेस्ट है, ले ले सिर्फ सौ रुपए में, दो सौ रुपए में, उसको उसमें इंटरेस्ट है। मैं तुमको ये बता रहा हूं मेरे मॉक टेस्ट में इंटरेस्ट ये जितना आपको रेलेवेंट लगे। आईसीएआई जिस दिन मॉक टेस्ट निकालेगा, आईसीएआई मार्च में एक मॉक टेस्ट निकालता है, अप्रैल में एक निकालता है, वो दोनों अपन डिस्कस करेंगे, दोनों में से जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगेंगे लिख लेंगे, बाकी का ज्यादा आपको कुछ किचकिच करने की जरूरत नहीं है। Sir how many subjects to study in one day? आज के डेट में भैया आज तो तुम तीन चार सब्जेक्ट शफल करोगे, लेकिन जब आप प्रिपरेशन लीव में जाओगे ना तो मैं बोलता हूं there is no right answer to this यार। मैं बताता हूं, एक रैंक होल्डर एक सब्जेक्ट लाके भी, एक सब्जेक्ट पढ़ के भी ए I R one लाया था, और एक रैंक होल्डर था जो एक, आप मानोगे CA फाइनल में एक ए I R to करके रम्या करके फाइनल रैंक होल्डर स्टूडेंट थी मेरी, वो दिन में कितने सब्जेक्ट पढ़ती थी फाइनल के, गेस करो, नहीं गेस करो फाइनल के कितने सब्जेक्ट पढ़ती थी दिन में। सर दिन में वो सात से आठ सब्जेक्ट पढ़ती थी फाइनल के, हर एक डेढ़ घंटे में वो सब्जेक्ट चेंज करती थी। क्यों? उसका ये था मैं बहुत जल्दी बोर होती हूँ और मेरे को मेरा इंटरेस्ट रिटेन करने के लिए यही बेस्ट तरीका लगा। आया ना ए I R to? हाँ, हम लोग बोलते हैं दो से ज्यादा सब्जेक्ट मत पढ़ना, आया ना ए I R to? मतलब how many subject you have to study that depends on your potential. Sir objective should be only one कि आपका दिन भर का ना हर एक एक घंटा जो है ना वो प्रॉपरली यूटिलाइज हो रहा है। अगर हर एक घंटा प्रॉपरली यूटिलाइज हो रहे हो ना तो एक सब्जेक्ट पढ़ो, चार सब्जेक्ट पढ़ो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इंटेंट शुड बी मैं दिन में बारह घंटे पढ़ रहा हूं ना तो बारह घंटे अच्छी एफिशिएंसी आई है मेरी, आप समझ रहे हो, that is broader intent.
Are you getting my point? So this is how many subjects you, you should study. And भैया बोथ ग्रुप या वन ग्रुप, ये सवाल तो नेवर एंडिंग रहेगा। I would say fight for both group. If you don't win, January February end में अपन क्विट कर देंगे सेकंड ग्रुप, पर अभी तो fight for both group and go for both group, because I am telling you that you are playing a game. Why not play the best level of it? Why not play the best level of it? Basic level कौन खेलता है यार, मजा आएगी। सर CA करने आए हो तो मजा तो चाहिए आपको, तो मजा आएगी, मेहनत करोगे ना, बाद में अगले दिन याद भी आएगा यार मैंने कुछ उखाड़ा तो है जिंदगी में, मैंने सोचा था मेरा पोटेंशियल नहीं है पर मैंने उखाड़ा था। और मैं बताता हूँ मैं भी और सारे लोग वही होते हैं सर, बोथ ग्रुप की सिंगल ग्रुप मैं भी था, और हमको भी करने के बाद ही पता चलता है ओ शुभम तू बोथ ग्रुप कर सकता था। आज तुम मेरे को देख के शायद ये बोलते हो सर आप तो बोथ ग्रुप ही करने लायक हो, आप तो रैंक होल्डर हो। अरे रैंक होल्डर बचपन में थोड़ी था, बचपन में तो यही था शर्मा जी के बेटे को देखो वो तो इतना अच्छा पढ़ रहा है, हाँ पापा पढ़ लूंगा, अभी आ गई ना। तो तुम भी ये समझो your past will not decide your future, your tomorrow will decide your future. कि भैया मैं कैसा प्रिपेयर करता हूँ। So you have to prepare very religiously, very meticulously, and then you will have to fight for your both group and it is doable. इसके अलावा सर बहुत सारे आपके मन में सवाल होंगे, आप चाहे तो मेरे को कमेंट बॉक्स पे बता दो, पर जो यहां तक आया है मैंने बोला था एक बोनस पॉइंट दूंगा, सुन लो। सर जिसको रैंक लाने की इच्छा है ना, एक चीज बता दूं, आप बोथ ग्रुप तो दोगे ही, छह सब्जेक्ट है ना, छह सब्जेक्ट को तीन कैटेगरी में बांटो, तीन कैटेगरी में डिवाइड करोगे सर आप अपने सब्जेक्ट को छह। यहां पे दो सब्जेक्ट आएंगे, यहां पे दो सब्जेक्ट आएंगे, यहां पे दो सब्जेक्ट आएंगे। सर ये दो सब्जेक्ट आपकी स्ट्रेंथ है। स्ट्रेंथ का मतलब क्या सर? अगर पेपर टफ पेपर इजी आया तो आप इसमें अस्सी पार लाओगे, और पेपर अगर टफ लाया, टफ आया तो आप इसमें एग्जेम्पशन तो भी लेके आओगे, सिक्सटी प्लस लेके आओगे। दूसरे दो पेपर होंगे सर जो आपकी मीडियोकर है, इसमें पेपर इजी आया तो आप उसमें सिक्सटी फाइव सेवेंटी चले जाओगे, और पेपर टफ आया तो फिफ्टी तो लेके आ ही जाओगे। और तीसरा होता है सर आपका वीकनेस, जिसमें पेपर इजी आया तो सिक्सटी प्लस चला जाएगा, पर पेपर अगर वीक आया ना तो तुम फोर्टी फाइव प्लस तो संभाल ही लोगे, फेल नहीं होने दोगे। सर ये तीन कैटेगरी में अपने टॉपिक को डिसाइड करो। सर स्ट्रेंथ वो चीज होती है, वो सब्जेक्ट जिसमें आपको इंटरेस्ट भी है, प्लस वो सब्जेक्ट पढ़ने में थोड़ा मजा भी आता है। पर आपकी वीकनेस में वो सब्जेक्ट है जो सब्जेक्ट आपको बोर भी लगता है, प्लस साथ में एग्जाम में डिफिकल्ट भी आता है। जैसे मैं अपना कैटेगराइज करूं आज के डेट में तो शायद मैं बोलूंगा अकाउंट्स मीडियोकर है, Law मेरी स्ट्रेंथ है, टैक्स मेरे, सर टैक्स मेरी स्ट्रेंथ जरूर है पर टैक्स थोड़ा डिफिकल्ट आता है तो मैं उसको मीडियोकर में डालने की कोशिश करूंगा, अनरियलिस्टिक नहीं होना। फिर उसके बाद कॉस्टिंग मेरे को मैथ्स जमता है तो मैं उसको अपने स्ट्रेंथ में डालूंगा, ऑडिट मेरी वीकनेस है, कॉस्टिंग को मैं और टैक्स और एफ एम एस एम को मैं यहां पे डाल देता हूं। सर इससे क्या होगा, जब आप इस तरीके से अपना अप्रोच बनाओगे ना, आपको पता है जो मेरी स्ट्रेंथ है वो मुझसे बहुत मेहनत मांगेगी, जो मेरी वीकनेस है वो मुझसे बहुत मेहनत मांगेगी। वीकनेस मेरी बहुत मेहनत मांग के मेरे को फेल होने से बचाएगी, और स्ट्रेंथ मेरी बहुत मेहनत लेके मेरे को रैंक की तरफ लेके जाएगी। And that is when you see a rank in your paper, that is when you see a rank in your marksheet. So when you get a rank in your marksheet, you will see छह सब्जेक्ट का मार्कशीट उठा लोगे ना, आपको हर सब्जेक्ट में एग्जेम्पशन तो दिखेगा ही, लेकिन आपको दो पेपर ऐसे दिखेंगे जो अस्सी या नब्बे फाड़ के जा रहा है, वो उसका एग्रीगेट उठा के रैंक की तरफ ले गए।
तो दो सब्जेक्ट को अपना कोर स्ट्रेंथ बनाओ, ये आपके बॉटम साइड को भी सेफगार्ड करेगा कि आप फेल नहीं हो रहे हो, या आपके अप साइड को भी सेफगार्ड करेगा कि आप रैंक की तरफ जा रहे हो, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखना, बहुत कम लोगों के साथ शेयर करना, क्योंकि भैया अभी सबको पता चल जाएगा तो स्ट्रैटेजी काम कहाँ करेगी। पर दोस्तों उम्मीद आपको वीडियो समझ आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे बहुत सारे और इन्फॉर्मेशन मैं आपके थ्रू आउट मई 24 तक बहुत सारे रिविजन वीडियो, जब आप जब आप जनवरी में आओगे ना तो मेरा यूट्यूब चैनल आपको बता देगा फरवरी में क्या करना है, जब आप फरवरी में आओगे बता देगा मार्च में क्या करना है। आज फरवरी मार्च के सवाल मत पूछो, कोई मतलब नहीं, आज जनवरी के सवाल पूछो, ठीक है। तो मेरा यूट्यूब चैनल आपको बता देगा, तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको समय समय पे सही वीडियो मिलता जाए और सही आप निकलते जाओगे रास्ते से, मैं खींच खींच के लाता जाऊंगा, सही रास्ते में जाएंगे और मई 24 पक्का क्लियर हो जाएगा, don't you worry about that, ठीक है। जो बच्चे अभी भी यहाँ तक वीडियो देखे, आपको बता दूं इंटर लॉ का एग्जाम ओरिएंटेड बैच जो है वो शुरू हो रखा है। अगर आप रजिस्टर करना चाहें तो अभी भी आप लाइव बैच जो है उसके लिए ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। Until then take care, this is your CA buddy Shubham Singhal signing off. Video पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों को बता देना। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में।